हेलो एवरीवन, Speed gyan में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे Algebra के वो क्वेश्चंस जो लगभग हर एग्जाम में पूछे जाते हैं। ठीक है, सबसे पहले हम उनके बेसिक कंसेप्ट के बारे में जानेंगे, उसके बाद उनके ऊपर जो भी ट्रिक्स बनती हैं उनको जानेंगे। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं। यहाँ पे कुछ फॉर्मूलेज लिखे हुए हैं, इन फॉर्मूलेज के आधार पर ही आज की जो क्लास बनने वाली है वो बनेगी। ठीक है, ए प्लस बी का जो स्क्वायर है वो किसके बराबर होता है, A square plus B square plus two A B. A minus B का जो स्क्वायर है वो होता है A square plus B square minus two A B, और ए प्लस बी का क्यूब है वो होता है A cube plus B cube plus three A B into A plus B. इसी तरह से ए माइनस बी का जो क्यूब है वो होता है A cube minus B cube minus three A B into A minus B, और A square minus B square होता है A minus B into A plus B. ठीक है, ये तो थे फॉर्मूलेज। अब क्वेश्चन पे चलते हैं। मान लो हमें दिया है x plus one by x की जो वैल्यू है वो है छः, और हमें फाइंड करना है x square plus one by x square की वैल्यू क्या होती है। ठीक है, हमने अभी एक फॉर्मूला पढ़ा था, क्या, ए प्लस बी, जिस जब इसका स्क्वायर करते हैं किसके बराबर होता है, A square plus B square plus two A B. ठीक है, अब यहाँ पे अगर इसको ए मान लिया जाए और इसको बी मान लिया जाए तो जब हम इसको स्क्वायर करेंगे तो क्या आएगा, X square plus one by x square plus two A B. A कितना है एक्स और बी कितना है वन बाई एक्स, है ना, और जब छः का स्क्वायर करेंगे तो कितना हो जाएगा, थर्टी सिक्स। अब एक्स से एक्स यहाँ पे क्या हो गया, कैंसिल हो गया। क्यों? क्योंकि यहाँ पे एक्स है इंटू वन बाई एक्स है, तो एक्स से एक्स क्या हो गया, कैंसिल हो गया। तो यहाँ पे क्या बचा, X square plus one by x square बराबर, जब थर्टी सिक्स है तो टू इधर आकर क्या होगा, माइनस का, तो ये हो गया थर्टी फोर। ठीक है, यानी कि x square plus one by x square की वैल्यू हमसे पूछी गई थी, तो इसकी जो वैल्यू है वो आ गई थर्टी फोर। ये तो था इसका बेसिक कंसेप्ट कि हम इसको कैसे करते हैं। अब अगर यहाँ से हम कुछ ट्रिक निकालना चाहें तो ट्रिक हम क्या निकाल सकते हैं, जब भी हमें यहाँ पे x plus one by x की कोई भी वैल्यू दी हुई हो, कोई भी वैल्यू यहाँ पे दी हुई हो, तो यहाँ पे क्या करेंगे, हमसे पूछा जाए x square plus one by x square की वैल्यू क्या होगी, तो क्या करेंगे, इस संख जो ये वैल्यू है इसका स्क्वायर करने पर इसमें दो घटा देंगे। क्यों घटा देंगे, क्योंकि जब यहाँ पे टू ए बी हम करते हैं, यहाँ पे टू ए बी, तो यहाँ पे ए और बी आपस में क्या हो जाता है, कैंसिल हो जाता है, और जो यहाँ पे क्या बचता है, सिर्फ टू बचता है। और ये जब टू प्लस का होता है तो इधर आकर क्या हो जाता है, माइनस का हो जाता है। ठीक है, जैसे हम कोई एग्जाम्पल लेते हैं, यानी कि हमें अगर कोई वैल्यू दी हुई हो x plus one by x की वैल्यू चार है, हमें फाइंड करना है X square plus one by x की एक्स स्क्वेयर की वैल्यू क्या होगी। तो हम यहाँ से डायरेक्ट ट्रिक ये निकाल सकते हैं कि जो ये संख्या है, ये वैल्यू है, इसका स्क्वायर करने पर हम दो माइनस कर देंगे। चार का स्क्वायर कितना होगा, सोलह, इसमें से दो हम माइनस कर देंगे, तो जो x square plus one by x square की वैल्यू आएगी ये आएगी चौदह। कैसे, देखो हम फॉर्मूले में पुट करते हैं x square plus one by x square plus two a b, a कितना है एक्स और बी कितना है वन बाई एक्स, तो एक्स से एक्स क्या हो गया, कैंसिल हो गया, और चार का स्क्वायर कितना था सोलह, तो x square plus one by x square की वैल्यू कितने आ गई, चौदह आ गई। तो हम यहाँ से जो हमने ट्रिक निकाली है, क्या निकाली है, जब भी x plus one by x की वैल्यू कोई भी दी हुई हो और x square plus one by x square निकालना हो तो हम क्या करेंगे, जो वैल्यू है हमारे पास उसका स्क्वायर करने पर हम उसमें से दो माइनस कर देंगे। ठीक है, एक तो ट्रिक हमारे पास ये बन गई। अब अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। अगला क्वेश्चन हमें दिया है x minus one by x की जो वैल्यू है वो है सात और हमें वैल्यू निकालनी है x cube minus one by x cube की। अब हमने एक और फॉर्मूला देखा था, क्या देखा था, a माइनस बी, अगर इसका क्यूब करते हैं तो किसके बराबर होता है, a cube minus b cube minus three a b into a minus b. ठीक है, ये होता है इसका फॉर्मूला। अब यहाँ पे हमें क्यूब निकालना है तो क्यूब के लिए हम क्या करेंगे, हम इसको ए मान लेते हैं और इसको बी मान लेते हैं, ए माइनस बी और इसका क्यूब करते हैं। ठीक है, तो ए का क्यूब कितना हो जाएगा, एक्स क्यूब माइनस बी का क्यूब वन बाई एक्स का cube minus three a b, a कितना है एक्स है और बी कितना है वन बाई एक्स है, इंटू में क्या है ए माइनस बी, और ए माइनस बी कितना है, ए माइनस बी हमारे पास सात है। ठीक है, अब सात का क्यूब कितना होता है, सात का क्यूब होता है तीन सौ तैंतालीस, ये इसके क्या आ गया, बराबर में आ गया। ठीक है, अब देखो यहाँ से x x आपस में क्या हो गए, कैंसिल हो गए, यहाँ पे क्या बचा x cube minus one by x cube minus three into seven बराबर है तीन सौ तैंतालीस के, और x cube minus one by x cube किसके बराबर हो जाएगा तीन सौ तैंतालीस, और जो ये सात या इक्कीस, इक्कीस इधर क्या आ गया प्लस का आ गया, क्यों इधर माइनस का है तो इधर आकर क्या हो गया प्लस का हो गया। तो x cube minus one by x cube की जो वैल्यू आ गई वो आ गई हमारे पास तीन सौ चौंसठ। ठीक है, हमें क्या निकालना था, x cube minus one by x cube की वैल्यू निकालनी थी, वो कितनी आ गई तीन सौ चौंसठ। ये तो था इसका बेसिक कंसेप्ट, ठीक है, बेसिक मेथड इसको करने का। अब यहाँ से अगर हम ट्रिक निकालना चाहें तो दूसरी ट्रिक हम यहाँ से कैसे निकाल सकते हैं, ट्रिक हम ये निकाल सकते हैं, देखो जब भी यहाँ पे x minus one by x दिया हो, कोई वैल्यू दी हुई हो तो, और क्यूब निकालना हो x cube minus one by x cube, तो हम क्या करते हैं, हम यहाँ पे क्या करेंगे, जब भी three a b into a minus b बनेगा तो ए बी से क्या होगा, आपस में ए और बी आपस में कैंसिल हो जाएंगे, और जो भी यहाँ पे वैल्यू होगी उसका हम क्या कर देंगे, थ्राइस कर देंगे और इसमें ऐड कर देंगे। जैसे कोई हम एग्जाम्पल लेते हैं, X minus one by x की वैल्यू हमें दी हुई है तीन और हमें निकालना है x cube minus one by x cube. तो हम यहाँ पे अगर डायरेक्ट ट्रिक निकालना लगाना चाहें तो ट्रिक हम यहाँ पे क्या लगाएंगे, जो यहाँ पे वैल्यू है, जो ये वैल्यू है इसका हमें पहले क्या करना है, क्यूब करना है। तो तीन का क्यूब कितना होता है, सत्ताईस। अब x माइनस है ना, यहाँ पे माइनस है तो हमें क्या करना पड़ेगा, यहाँ पे इसमें ऐड करना पड़ेगा। क्यों? क्योंकि जब यहाँ पे माइनस होगा तो इधर आकर बाद में क्या हो जाएगा, चेंज हो जाएगा साइन, ये इधर आकर ऐड हो जाएगा। तो जब माइनस में है तो हम क्या कर देंगे, इसको ऐड कर देंगे। क्या ऐड करेंगे, जो भी वैल्यू यहाँ पे होगी, जो भी वैल्यू यहाँ पे होगी उसका हमें तीन गुना करना है। तीन गुना, जो ये तीन गुना हो रहा है ना यहाँ पे, ये इधर आकर क्या होगा, ऐड हो जाएगा। तो तीन का तीन गुना कितना हो गया, नौ, तो ये आ गया थर्टी सिक्स। यानी कि x cube minus one by x cube की जो वैल्यू है वो आ गई थर्टी सिक्स। आई बात समझ में? कैसे करना है, जो भी संख्या यहाँ पे होगी, कोई भी वैल्यू यहाँ पे होगी, उसका पहले हमें क्या करना है, क्यूब करना है और उसमें ऐड करना है। जब यहाँ पे x minus one by x हो और x cube minus one by x cube निकालना हो तभी की बात हो रही है। अगर x cube plus one by x cube पूछ लिया जाएगा तो ये हमें नहीं करना है, ये सिर्फ इसी के लिए इंप्लीमेंट हो गई, ठीक है। कंफ्यूज नहीं होना है, पहले हम पहले हमें बेसिक को समझना है, उसके बाद हम कैसे ट्रिक निकाल रहे हैं उसको समझना है, डायरेक्ट रट्टा नहीं मारना है, ठीक है। तो यहाँ पे कितना आ गया, सत्ताईस प्लस नौ छत्तीस आ गया, ठीक है। इस तरह से हम कर सकते हैं। अब अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है, अगला क्वेश्चन है यहाँ पे x की power four plus one by x की पावर फोर, इसकी वैल्यू निकालनी है यदि हमें दिया हुआ हो x plus one by x की जो वैल्यू है वो है चार। अब हमें ये देखना है x plus one by x तो हमें दिया हुआ है चार और x की पावर चार प्लस वन बाई एक्स की पावर चार निकालनी है, तो हम इसको x की पावर चार प्लस वन बाई एक्स की पावर चार कैसे बना सकते हैं, कैसे बनाएंगे? देखो, अगर एक बार हम इसको स्क्वायर कर दें, जो भी वैल्यू आएगी उसका हम अगर दोबारा से स्क्वायर कर दें तो x की पावर चार प्लस वन बाई एक्स की पावर चार बनेगा। देखो कैसे, इसको मान लेते हैं a और इसको मान लेते हैं b, और हमारे पास फॉर्मूला क्या है, a प्लस बी का square, a square plus b square plus two a b. अब इसमें इंप्लीमेंट करते हैं, इसमें रखते हैं सारी values. A plus b, x कितना है, a कितना है, x, x square plus one by x square plus two a b, a a और बी आपस में कैंसिल हो जाएंगे, टू बचेगा, चार का स्क्वायर सोलह, तो x square plus one by x square कितना आ गया, चौदह आ गया यहाँ पे, ठीक है। X square plus one by x square क्या आ गया, चौदह आ गया। पर निकालना क्या है हमें, x की power four plus one by x की पावर फोर निकालना है।
इसके लिए हम क्या करेंगे, इसके लिए हम क्या कर सकते हैं, हम इसको फिर से स्क्वायर कर देते हैं, दोनों साइड हम फिर से स्क्वायर कर देते हैं। तो स्क्वायर करने पर क्या होगा, इसको a मान लेते हैं, इसको b मान लेते हैं, a square plus b square, फिर से यही फॉर्मूला लग जाएगा, यानी कि ये कितना बच जाएगा, x की पावर चार प्लस वन बाई एक्स की पावर चार plus two a b, a और बी आपस में फिर से क्या हो जाएंगे, कैंसिल हो जाएंगे, ठीक है। और चौदह का स्क्वायर कितना होता है, एक सौ छियानवे, तो x की पावर चार प्लस वन बाई एक्स की पावर चार कितना आ गया, एक सौ चौरानवे आ गया यहाँ पे, ठीक है। यही हमें फाइंड करना था, तो कैसे निकाल दिया हमने, दो बार इसका स्क्वायर किया। अब ये तो था हमारा बेसिक मेथड। अब यहीं से हमने जो पहले क्वेश्चन में ट्रिक सीखी थी कि जब x plus one by x हो, कोई भी वैल्यू हो, और x square plus one by x square निकालना हो तो क्या करते हैं, तो वही ट्रिक हम इस पे लगा के देखते हैं। कैसे लगाएंगे, देखो x की पावर चार प्लस वन बाई एक्स की पावर चार निकालनी थी, तो पहले हम निकाल देते हैं x square plus one by x square. X square plus one by x square के लिए क्या निकालते हैं, जो भी यहाँ पे वैल्यू होगी उसका स्क्वायर करने के बाद क्या करेंगे, उसमें दो घटा देंगे। स्क्वायर करने पर क्या आ गया, सोलह, सोलह में से दो घटाया तो क्या बच गया, चौदह। ये किसकी वैल्यू आ गई, one by x square, x square plus one by x square. अब निकालना है x की पावर चार प्लस वन बाई एक्स की चार। अब दोबारा से इसका स्क्वायर कर रहे हैं तो क्या होगा, जो ये वैल्यू होगी उसका स्क्वायर करने के बाद उसमें क्या कर देंगे, दो घटा देंगे। चौदह का स्क्वायर कितना होता है, वन नाइन सिक्स, उसमें से दो घटा देंगे कितना आ जाएगा, वन नाइन फोर, यानी कि हम ओरली भी इसको कर सकते थे, ठीक है। ये था इसका बेसिक मेथड और ये था जो हमने ट्रिक सीखी थी उसको कैसे इम्प्लीमेंट करना है, ठीक है। अब अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है, अगला क्वेश्चन दिया हुआ है हमें x plus one by two x बराबर दिया है दो और x की एट एक्स की cube plus one by x की क्यूब, इसकी वैल्यू हमें फाइंड करनी है, ठीक है। तो हम इसको कैसे कर सकते हैं, देखो यहाँ पे हमें बनाना है एट एक्स और यहाँ पे रखना है एक्स, लेकिन यहाँ पे क्या है टू एक्स, यहाँ पे क्या है एक्स। तो हम क्या करते हैं, हम जो ये इक्वेशन फर्स्ट है इसको हम टू से मल्टीप्लाई करते हैं, ठीक है। क्या करते हैं, टू से मल्टीप्लाई। टू से मल्टीप्लाई करने पे क्या होगा, ये हो गया टू एक्स प्लस ये क्या आ जाएगा वन बाई एक्स। क्यों, क्योंकि टू यहाँ पे आने पर टू से टू कैंसिल हो गया और इधर क्या आ गया, चार आ गया, ठीक है। तो ये हमारी नई इक्वेशन बन गई, ये इक्वेशन नंबर दो रख देते हैं। अब निकालना क्या है, eight x cube plus one by x cube. Formula क्या है, ए प्लस बी की क्यूब किसके बराबर होता है, a cube plus b cube plus three a b into a plus b, ये होता है इसका फॉर्मूला। अब फॉर्मूले में इसको रखते हैं, इसको ए मान लेते हैं, इसको मान लेते हैं बी। अब ए का जब क्यूब करेंगे कितना आएगा, eight x cube plus one by x की क्यूब प्लस थ्री ए बी, है ना, थ्री ए कितना है टू एक्स है और इंटू में बी कितना है वन बाई एक्स है, और इंटू में a plus b, a plus b कितना है, चार है, ये हो गया चार, बराबर किसके हो जाएगा, जो चार है इसका क्या कर देंगे, क्यूब, चार का क्यूब कितना होगा, सिक्सटी फोर। अब एट एक्स की cube plus one by x की क्यूब, अब एक्स से एक्स यहाँ पे क्या हो गया, कैंसिल हो गया, यहाँ पे किस, कितना बच गया, छः गुना चार बराबर चौंसठ। अब एट एक्स की cube plus one by x की क्यूब कितने आ जाएगी, ये चौबीस हो गया, चौबीस इधर आकर घट जाएगा तो कितना बच गया, ये बच गया हमारे पास चालीस, ठीक है। यानी कि एट एक्स की cube plus one by x की क्यूब की जो वैल्यू निकालनी थी वो आ गई हमारे पास चालीस। इस तरह से हम इन क्वेश्चंस को कर सकते हैं, ठीक है। आई होप आप लोगों को समझ में आया होगा। दोस्तों चैनल को लाइक करने के लाइक और सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस कर लें ताकि आगे जो भी वीडियोस हम डालें उसका नोटिफिकेशन आप लोगों तक पहुंच सके, ठीक है। और जो भी आपके डाउट्स हो वो कमेंट करके आप ज़रूर बताएं। Thank you.